दूध गर्म करने के लिए महिला ने गैस चालू की तो सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। ब्लास्ट से कमरे की छत गिर गई। हादसे में एक ही परिवार के पांच सदस्य दब गए। इसमें एक साल की बच्ची की मौत हो गई। घटना झुंझुनू के सुल्ताना के वार्ड नंबर तेईस गढ़वाले कुएं के पास की है, जहां एक धमाके के साथ कमरे की छत गिर गई है। छत गिरने से कमरे में सो रहे एक ही परिवार के पांच सदस्य दब गए। इनमें से एक बच्ची की मौत हो गई, जबकि तीन गंभीर घायलों को झुंझुनू रेफर किया गया है। जानकारी के मुताबिक मोहम्मद शबीर का बेटा आरिफ अपनी पत्नी नसीम बानो, बेटी सना, फातिमा और आलिया के साथ कमरे में सो रहा था। आज सुबह करीब साढ़े पाँच और छह के आसपास तेज धमाका हुआ। धमाके के साथ ही कमरे की छत आकर इस परिवार पर गिर गई। पास ही सो रहे मोहम्मद शबीर ने आकर देखा तो उसने हो हल्ला मचाया। लोगों ने पहुंचकर पत्थर हटाकर घायलों को बाहर निकाला। इनमें से सना की मामूली चोट आई है, जिसको सुल्ताना में ही प्राथमिक उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई। वहीं चार घायलों को गंभीर हालत में झुंझुनू रेफर किया गया है। घायल नसीम ने बताया कि वह सुबह बच्ची को दूध पिलाने के लिए उठी थी। गैस पर दूध गर्म करते समय अचानक जोरदार धमाका हुआ, जिससे मकान की पट्टियां टूटकर नीचे गिर गईं। धमाके की आवाज़ सुनकर आसपास के लोगों ने दौड़कर मलबे में दबे लोगों को बाहर निकाला। तुरंत सभी घायलों को कस्बे के निजी अस्पताल में पहुंचाया, जहां से हालात गंभीर होने पर सभी को झुंझुनू के बीडी के अस्पताल में रेफर कर दिया, जहां जांच के बाद डॉक्टरों ने फातिमा को मृत घोषित कर दिया। बच्ची के शव को मोर्चरी में रखवाया गया है, जबकि सना को प्राथमिक उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई है। वहीं तीन जनों को भर्ती कर उपचार किया जा रहा है। हादसे की सूचना के बाद एसडीएम ब्रजेश गुप्ता, पटवारी सुल्ताना, सरपंच मौके पर पहुंचे और हादसे को लेकर जानकारी लेते हुए रिपोर्ट तैयार की गई। एसडीएम ब्रजेश गुप्ता ने बताया कि हादसे के कारणों को लेकर जांच करवाई जा रही है। मकान में हुए हादसे की सूचना के बाद सुल्ताना पुलिस मौके पर पहुंची और मौका नक्शा तैयार कर घटना को लेकर जानकारी ली।